Guys, welcome to education hub maths YouTube channel. अब आप घर बैठे ही K V S P G T mathematics की तैयारी कर सकते हैं। आपको हमारे यूट्यूब चैनल में ग्यारह बार से लेकर के एमएससी तक के हर एक टॉपिक की वीडियो मिलेगी। यहाँ केवीएस से रिलेटेड ही नहीं, जबकि हर एक स्टेट में होने वाले एलटी लेक्चरर मैथमेटिक्स का पूरा कोर्स मिलेगा। तो जो आज हम बात करने वाले हैं वो बात करने वाले हैं पंद्रह जनवरी से लेकर के बीस जनवरी तक का हुए सभी करंट अफेयर्स की। मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर हैं जो परीक्षाओं में आ सकते हैं। तो सबसे पहले पंद्रह जनवरी की सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो खबर थी वो ये थी कि जो हमारे सीआरपीएफ है, सीआरपीएफ के जो नए महानिदेशक बनाए गए हैं वह बनाए गए हैं आनंद प्रसाद माहेश्वरी। और यहाँ से मोस्ट इंपॉर्टेंट दूसरा क्वेश्चन है, दुनिया की सबसे बड़ी अर्धसैनिक बलों की जो अर्धसैनिक बल है वो हमारे पास है सीआरपीएफ। तो ये अब हम सोलह जनवरी का, सोलह जनवरी का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आया था कि हेनले पासपोर्ट की सूची निकली थी। हेनले पासपोर्ट 2020 में सबसे ताकतवर जो पासपोर्ट था वो बताया गया था कि जापान का है और भारत का इसमें जो है चौरासी नंबर। इसमें आपको भारत का नंबर याद करना पड़ेगा क्योंकि क्वेश्चन आएगा सीधे सीधे कि भारत का कौन सा नंबर है। तो अब बात करते हैं सत्रह जनवरी की। सत्रह जनवरी की जो खबर थी ये थी मिजोरम के तीस हज़ार से ज़्यादा ब्रू ब्रू रियांग शरणार्थियों को स्थायी रूप से त्रिपुरा में बसाया जाएगा। ब्रू रियांग शरणार्थियों को चार लाख रुपए की फिक्स्ड डिपॉजिट के साथ चालीस से तीस फीट का प्लॉट और दो साल तक पाँच हज़ार रुपये प्रति माह की नकद सहायता और मुफ्त राशन भी दिया जाएगा। फिर 18 जनवरी की बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट खबर आती है कि प्रसिद्ध कृषि वैज्ञानिक डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन को कृषि के उनके उत्कृष्ट सहयोग के लिए मुप्पावरापू रापू वेंकैया नायडू राष्ट्रीय पुरस्कार प्रदान किया गया। उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू ने चेन्नई राजभवन में आयोजित पोंगल महोत्सव के दौरान उन्हें यह पुरस्कार दिया गया। तो यहाँ से एक और क्वेश्चन निकल के सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट आता है, पोंगल महोत्सव, पोंगल समारोह, पोंगल समारोह कहाँ मनाया जाता है? ये मनाया जाता है चेन्नई में। तो अब आती है 19 जनवरी की खबर। 19 जनवरी में यह है तेजस जो रेलगाड़ी है उससे संबंधित है। सबसे पहली जो तेजस चली थी दिल्ली से लखनऊ के बीच में चली थी, जो दूसरी तेजस चली वह चली अहमदाबाद से मुंबई के बीच में। तो अब 20 जनवरी की सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट खबर आती है, भारत ने अपनी सामरिक क्षमताओं के विकास करते हुए शक्तिशाली के फोर बैलिस्टिक मिसाइल का सफल प्रशिक्षण किया है। यह आंध्र यह आंध्र प्रदेश के समुद्री तट में दागी गई इस मिसाइल की रेंज 3500 किलोमीटर है और यह पनडुब्बी से दुश्मन के ठिकानों पर निशाना बनाने में सक्षम है। तो अब इसी तरह से कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आते हैं। जैसे पहला क्वेश्चन है, किसी किस भारतीय उद्यमी को ऑस्ट्रेलिया के सर्वोच्च सम्मान ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया से सम्मानित किया गया? यह किरण मजुमदार शाह को किया गया। हाल में ही दूसरी तेजस एक्सप्रेस की शुरुआत यहाँ यह मुंबई के किस शहर से के किस शहर के साथ जुड़ी? अभी अभी हमने बात की थी, हाल में ही जो तेजस हुई थी, यह है मुंबई और अहमदाबाद के बीच में। जो पहली तेजस थी वो लखनऊ और दिल्ली के बीच में। अब नया क्वेश्चन आता है, सातवें राष्ट्रीय संसदीय संघ सम्मेलन का आयोजन किस शहर में किया जाए गया है? ये लखनऊ में किया गया। भारतीय सेना दिवस कब मनाया जाता है? भारतीय सेना दिवस जो मनाया जाता है वो मनाया जाता है पंद्रह जनवरी को। अब शंघाई सहयोग संगठन की ने के अजूबों की अजूबों की सूची में किस भारतीय स्मारक को शामिल किया गया है? ये स्टैच्यू ऑफ यूनिटी को किया गया है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने हाल में ही क्रम योद्धा नामक गृह पुस्तक का विमोचन किया है। यह पुस्तक भारतीय राजनेता के जीवन पर आधारित है, नरेंद्र मोदी। नया क्वेश्चन आता है, मार्च 2020 में किस शहर में अंतर्राष्ट्रीय नौसैनिक इवेंट मिलन का आयोजन किया जाएगा? यह विशाखापट्टनम में किया जाएगा। जो ये अंतर्राष्ट्रीय नौसेना इवेंट है, इसमें बहुत सारे देश अपनी नौसेना का अभ्यास करते हैं। अब बात करते हैं चर्चित व्यक्ति। ये बहुत अभी अभी हमने बात की थी, बायोकॉन बायोकॉन की संस्थापक किरण मजुमदार शाह को ऑस्ट्रेलिया के स, ने अपने सर्वोच्च नागरिक सम्मान ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया से सम्मानित किया है। उन्होंने यह सम्मान ऑस्ट्रेलिया और भारत के संबंधों को आगे बढ़ाने के लिए योगदान के मुद्देनज़र किया गया है। और किरण मजुमदार शाह जो हम संस्थापक हैं वो हैं बायोकॉन की। अब आता है चर्चित स्थल, संघाई सहयोग संगठन ने स्टैच्यू ऑफ यूनिटी को आठ अजूबों की इस सूची में शामिल किया गया है। जो हमारा जो ये शंघाई सहयोग संगठन है, इसमें आठ देश हैं, भारत, पाकिस्तान, चीन, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, तजाकिस्तान, रूस, उज्बेकिस्तान। ये बहुत मोस्ट इम्पोर्टेंट है ये है शंघाई सहयोग संगठन, बहुत मोस्ट इम्पोर्टेंट है कि इसमें कितने देश हैं तो याद रखने हैं, भारत, पाकिस्तान, चीन, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, तजाकिस्तान, रूस और उज्बेकिस्तान। तो जो आज हमने बात की, ये जितने भी रिलेटेड हमारे बीस बीस पंद्रह जनवरी से बीस जनवरी तक का जितने भी most important current affair थे उनसे रिलेटेड बात की। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए भारत माता की जय।